हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित। और आज के वीडियो iQOO यूजर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो गाइस यहाँ iQOO यूजर्स के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकलकर सामने आई है। तो वो गुड न्यूज़ ये है कि यहाँ कुछ iQOO के डिवाइस की लिस्ट है जिनमें जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। जी हाँ गाइस, आपने सही सुना, यहाँ कुछ iQOO के डिवाइस की लिस्ट है जिनमें जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो गाइस वो कौन से कौन से iQOO के डिवाइसेस हैं जिनमें जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है, तो गाइस उसी के बारे में आपको जिस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना एंड then channel पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये रही उन iQOO के डिवाइसेस की लिस्ट जिनमें जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो यहाँ जो हमारा फर्स्ट नंबर पर iQOO का डिवाइस आता है जिसमें जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है, तो वो आता है iQOO 7। तो गाइस इस डिवाइस में जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो बात करते हैं अपने नेक्स्ट iQOO का डिवाइस की, जो कि आता है iQOO z3। तो गाइस इस डिवाइस में भी जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट iQOO के डिवाइस की तरफ, जो कि आता है iQOO 9। तो गाइस इस डिवाइस में भी जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट iQOO के डिवाइस की तरफ, जो कि आता है iQOO 9SE। तो गाइस इस डिवाइस में भी जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो बात करते हैं अपने नेक्स्ट iQOO के डिवाइस की, जो कि आता है iQOO 9 Pro। तो इस डिवाइस में भी ये न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट iQOO के डिवाइस की तरफ, जो कि आता है iQOO 7 Legend। तो गाइस इस डिवाइस में भी ये न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो बात करते हैं अपने नेक्स्ट iQOO के डिवाइस की, जो कि आता है iQOO 9T। तो गाइस इस डिवाइस में भी ये जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट डिवाइस की तरफ, जो कि आता है iQOO Z6 44 watt। तो इस डिवाइस में भी जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव हो चुका है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट डिवाइस की तरफ, जो कि आता है iQOO 11। तो इस डिवाइस में भी जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव हो चुका है, आप जाके चेक कर सकते हो। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट iQOO के डिवाइस की तरफ, जो कि आता है iQOO neo 6 5G। तो गाइस इस डिवाइस में भी ये जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव हो चुका है। तो बात करते हैं अपने नेक्स्ट iQOO के डिवाइस की, जो कि हमारा आखिरी डिवाइस है जिसमें ये जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो वो आता है iQOO Z6 Pro। तो गाइस इस डिवाइस में भी जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो गाइस ये थी उन iQOO के डिवाइसेस की लिस्ट जिनमें जनवरी का न्यू अपडेट रिसीव्ड हो चुका है। तो गाइस आपके डिवाइस में ये अपडेट आ गया होगा, तो आपको सिंपली से उस अपडेट को अपने iQOO device में इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस आज के वीडियो के लिए बस इतना ही।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को एक लाइक करें एंड देन चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.